आज की वीडियो में समझते हैं मल्टीमीडिया क्या होता है और इसकी आवश्यकता क्यों होती है। दो मुख्य प्रश्न, ये मल्टीमीडिया ये जो प्रश्न है ये IT trend subject है, चाहे dca second की बात करें चाहे pgdca second की बात करें, दोनों कोर्सेज में it trend जो सब्जेक्ट है उसके अंतर्गत मल्टीमीडिया मुख्य प्रश्न आता है और इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। सरल भाषा में समझाने का प्रयास करूंगा। मल्टीमीडिया, मीडिया जो वर्ड है उससे बना है मीडियम वर्ड। मीडियम का मतलब होता है माध्यम। अब यहां पर मल्टीमीडिया का मतलब क्या हुआ? किसी भी प्रकार की जानकारी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए जिन माध्यमों का प्रयोग किया जाता है वो सारे माध्यम मल्टीमीडिया के अंतर्गत आते हैं। जैसे आप किसी व्यक्ति तक कोई जानकारी पहुंचाना चाहते हैं तो उसको या तो आप टाइप करके भेजोगे, या इमेज के माध्यम से भेजोगे, या वीडियो के फॉर्मेट में भेजोगे, या एनिमेशन या ऑडियो रिकॉर्ड करके भेजोगे। तो अलग अलग प्रकार के तरीके होते हैं जिनके माध्यम से आप जानकारी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हैं। ये सभी प्रकार जो होते हैं ये मल्टीमीडिया के कहलाते हैं। ठीक है, अब अगर अपन बात करें मल्टीमीडिया के अंतर्गत सूचनाओं को, देखिए यहां पर लिखा हुआ है जैसे मल्टीमीडिया के अंतर्गत सूचनाओं को ऑडियो, वीडियो, इमेज, एनिमेशन इत्यादि के माध्यम से प्रस्तुत किया जा सकता है। कंप्यूटर के क्षेत्र में हार्डवेयर के साथ साथ सॉफ्टवेयर में भी काफी सुधार हुए हैं। पहले हम कंप्यूटर के माध्यम से सिर्फ स्थिर पिक्चर या इमेज को एक स्थान से दूसरे स्थान, अर्थात एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर भेज सकते थे, परंतु आज के समय में एनिमेशन है, ऑडियो क्लिप्स है, वीडियो क्लिप्स है, इन सभी को मैसेज के रूप में एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर भेजा जा सकता है। ये आपको लिखने के काम आएगा। अब इसी में एक और चीज ऐड कर लेते हैं कि इसकी आवश्यकता क्यों होती है। आज के समय में मल्टीमीडिया की आवश्यकता मुख्य रूप से क्यों होती है? तो मल्टीमीडिया की आवश्यकता मुख्य रूप से इसलिए होती है क्योंकि आज के समय में आपको विजुअली चीजों को देखना ज्यादा अच्छा लगता है। आप देखते हैं अगर आप कोई कहानी पढ़ते हैं, देखो इंप्रूवमेंट का मतलब क्या हुआ, पहले क्या होता था, टेक्स्ट आधारित होती थी सारी चीजें, आपको किताबें पढ़नी पड़ती थी, लेकिन अब उन्हीं चीजों को जब वीडियो के माध्यम से, एनिमेशन के माध्यम से आपके सामने रखा जाता है, आपको समझाया जाता है इस माध्यम से, तो वो चीजें बहुत आसानी से समझ में आती है। जैसे बच्चों को आप देखते हैं, छोटे बच्चों को, कि अब अल्फाबेट ABCD अगर सिखाना होता है तो कार्टून्स की मदद से सिखाया जाता है, नंबर से सिखाना होता है तो कार्टून की मदद से सिखाया जाता है, क्योंकि उनको कार्टून देखने में मजा आता है, साथ में वो देख देख के उन चीजों को सीख भी जाते हैं। तो किसी भी चीज को रिप्रेजेंट करने का जो तरीका अगर बेहतर होता है तो उतनी ही आसानी से उसे समझा जा सकता है। इसी प्रकार से मल्टीमीडिया का उपयोग आज के समय में एजुकेशन के क्षेत्र में मुख्य रूप से किया जाता है, ताकि बच्चों को सिखाया जा सके या किसी भी प्रकार की जानकारी आसानी से एक दूसरे तक पहुंचाई जा सके। तो मुख्य रूप से मल्टीमीडिया की आवश्यकता आज के समय में इंफॉर्मेशन को अट्रैक्टिव तरीके से और इंफॉर्मेटिव तरीके से लोगों तक पहुंचाना, ताकि वो उनको ज़्यादा से ज़्यादा आसानी से समझ सके और उसका उपयोग कर सके। ये मुख्य रूप से मल्टीमीडिया की आवश्यकता है। आज की क्लास के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में मल्टीमीडिया के बारे में और जानकारी के साथ। आज की क्लास में देखने वाले हैं मल्टीमीडिया का उपयोग कहां कहां होता है। जैसे कि पिछली क्लास में आपने देखा था मल्टीमीडिया के बारे में कि क्या होता है मल्टीमीडिया और क्यों आवश्यकता मल्टीमीडिया की होती है, तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि मल्टीमीडिया मुख्य रूप से एजुकेशन के क्षेत्र में बच्चों को ट्रेनिंग देने में इसका उपयोग मुख्य रूप से होता है या उसकी आवश्यकता पड़ती है। तो यहां पर अगर उपयोग की बात करते हैं तो सबसे पहला तो आप एजुकेशन के क्षेत्र पे ही ले लें। मल्टीमीडिया इन एजुकेशन, शिक्षा के क्षेत्र में मल्टीमीडिया आज के समय में इंटरेक्टिव क्लासेस जिसको अपन बोलते हैं स्मार्ट क्लास बोला जाता है, स्मार्ट क्लास के माध्यम से बच्चों को अट्रैक्टिव तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो आसानी से चीजों को सीख सकें। छोटे छोटे बच्चों को भी अगर आपको ABCD सिखाना है, 1 2 3 सिखाना है, तो भी उनको कार्टून्स की मदद से, वीडियोस की मदद से सिखाया जाता है, एनिमेशन की मदद से सिखाया जाता है ताकि वो आसानी से उस चीज को सीख सके और जल्दी सीख सके। तो ये एजुकेशन के क्षेत्र में मल्टीमीडिया का उपयोग होता है। बिजनेस के क्षेत्र में मल्टीमीडिया का मुख्य रूप से इस्तेमाल होने लगा आज के समय में। बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स बनानी होती है आपको, एनुअल रिपोर्ट्स बनानी होती है आपको, किसी प्रोडक्ट लॉन्च के लिए उस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी लोगों तक पहुंचानी होती है, उसके लिए आपको आप PPT के माध्यम से जानकारी बना सकते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। आपको किसी व्यक्ति तक जानकारी पहुंचाने के लिए आप पैम्पलेट्स का इस्तेमाल करते हैं, वीडियोस का इस्तेमाल करते हैं, एड वीडियो का इस्तेमाल करते हैं। मतलब अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, बिजनेस में चीजों को इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए आप मल्टीमीडिया का इस्तेमाल करते हैं। तो व्यवसाय में भी मल्टीमीडिया का मुख्य रूप से उपयोग होता है। मल्टीमीडिया का एक उपयोग एंटरटेनमेंट के क्षेत्र में होता है, मनोरंजन के क्षेत्र में। आज के समय में आप देखते हैं शॉर्ट्स का जमाना है, लोग शॉर्ट्स के माध्यम से इंस्टाग्राम पे जो रील्स है उसके माध्यम से इंटरटेनमेंट लेते हैं और उसमें वीडियो फॉर्मेट होता है। इसके अलावा मल्टीमीडिया इन गेम्स, आज के समय में गेम्स के क्षेत्र में भी इसका बहुत महत्वपूर्ण उपयोग होता है। 3D animation games आजकल आ गए हैं जिसके माध्यम से आपको एक रियल एनवायरनमेंट का एहसास होता है जब आप गेम खेलते हो। Multimedia in public place, public place में भी आपको बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल दिख जाएंगे जो मल्टीमीडिया से रिलेटेड, जैसे आपको बैनर दिख जाएगा, आपको कहीं पर टीवी लगी हुई दिख जाएगी, वीडियोस के माध्यम से चलता हुआ एड चलता हुआ दिखाई दे जाएगा। इस प्रकार से मल्टीमीडिया पब्लिक प्लेस में भी बहुत इस्तेमाल होता है। ट्रेन स्टेशन में, रेलवे स्टेशन में आप देखते हैं कि ट्रेनों के बारे में जानकारी जो है डिजिटल बोर्ड पे लिखी होती है, डिजिटली दिखाई देती है ताकि आसानी से लोगों तक इंफॉर्मेशन को पहुंचाया जा सके। साथ ही साथ बहुत सारी ऐसी जानकारी जो नियम या रूल्स होते हैं रेलवे से संबंधित, वो भी टीवी के माध्यम से या अनाउंसमेंट ऑडियो के माध्यम से लोगों तक पहुंचाया जाता है। आज के समय में एक और जो सबसे ज्यादा मुख्य उपयोग मल्टीमीडिया का होने लगा वो है वर्चुअल रियलिटी में। वर्चुअल रियलिटी एक ऐसा एनवायरनमेंट है जिसके माध्यम से आप अपने आप को उस जगह पर होने का एहसास करा सकते हो जिस जगह पर आप नहीं हो। इसका मतलब अगर एक होता है एरोप्लेन का आपको उड़ाने का अगर मन कर रहा है और आप इसके लिए एक सिमुलेशन का उपयोग कर सकते हैं जिसमें आपको ये एहसास होगा कि आप एरोप्लेन को उड़ा रहे हो, पूरा एनवायरनमेंट आपको दिया जाएगा, लेकिन आप एक कमरे में बैठ के एक 3D virtual reality का गेम खेल रहे होते हो। तो इस प्रकार से वर्चुअल रियलिटी आज के समय में, जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी कनेक्ट कर सकते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है साइंस का, मल्टीमीडिया का, जो अब टेक्नोलॉजी को एक नए लेवल पर लेकर जा रहा है। मल्टीमीडिया के उपयोग को लेकर आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। आज की क्लास में देखने वाले हैं मल्टीमीडिया के एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं। जनरली मल्टीमीडिया में जो है 5 प्रकार के एलिमेंट शामिल किए गए हैं। ये डायग्राम के माध्यम से आपको यहां पर दिखाई देगा एलिमेंट्स ऑफ मल्टीमीडिया। मुख्य रूप से टेक्स्ट, ऑडियो, एनिमेशन, वीडियो और इमेजेस, ये 5 प्रकार के एलिमेंट्स होते हैं जिनसे मिलकर या जिनको हम मल्टीमीडिया के अंतर्गत कहा जाता है। अब यहां पर टेक्स्ट के माध्यम से आप जानकारी को किसी व्यक्ति को टेक्स्ट, जैसे आप चैटिंग करते हो तो टाइप करके आप जानकारी सेंड कर सकते हो। ऑडियो, आपने देखा व्हाट्सएप में टेक्स्ट के साथ साथ ऑडियो का भी एक ऑप्शन आता है, आप ऑडियो के माध्यम से भी जानकारी भेज सकते हो। एनिमेशन आज के समय में बहुत इंपॉर्टेंट भाग है मल्टीमीडिया का, जिसके माध्यम से आप कार्टून्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो और इसके माध्यम से आसानी से बच्चों को ट्रेनिंग दे सकते हो। वीडियो जैसे कि यूट्यूब या जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन को लेने के लिए, जानकारी को लेने के लिए एक वीडियो बहुत अच्छा फॉर्मेट होता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जो चीज़ आप पढ़ते हो उससे ज़्यादा आपको तब याद रहती जब उसी चीज़ को आप देख लेते हो। आप कोई कहानी पढ़ते हो और वो कहानी आपको कुछ समय के लिए याद रहती, लेकिन उसी कहानी पर आधारित किसी मूवी को अगर आप देख लेते हो तो वो कहानी आपको हमेशा के लिए याद हो जाती है, क्योंकि आपने उसे चलते हुए रियलिटी में चीजों को देखा है, उसको आपने एक्ट के माध्यम से देखा, वीडियो के माध्यम से देखा। इसीलिए जानकारी को वीडियो फॉर्मेट में देखने पर वो जानकारी लंबे समय तक आपके मस्तिष्क में, आपकी याद में बनी रहती है। इसलिए वीडियो फॉर्मेट मल्टीमीडिया का एक बहुत आप बोल सकते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट एलिमेंट कहलाता है। इसके अलावा इमेज के माध्यम से भी आप जानकारियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर सेंड कर सकते हो। जैसे अभी फिलहाल आप एलिमेंट ऑफ मल्टीमीडिया की इमेज देख रहे हो, इस इमेज में आपको 5 टेक्स्ट या 5 ये जो इमेजेस लगी हुई है जिसके माध्यम से बताया गया है कि कौन कौन से 5 मुख्य एलिमेंट होते हैं मल्टीमीडिया के, और इस एक इमेज में आपको इस पूरे प्रश्न का जवाब यहां पर मिल जाएगा। तो आप इसे आसानी से इन पांचों को आपको डायग्राम बनाना चाहे डायग्राम बना सकते हैं एग्जाम में, फिर पांचों को आपको साइड हेडिंग डालते हुए डिटेल में थोड़ा थोड़ा इनके बारे में लिखना होगा ताकि आपको अच्छे नंबर यहाँ पर मिल सके। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। Makhanlal university DCA second sem subject IT trend के अंतर्गत पिछले वीडियो में हमने देखा था यूनिट सेकंड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्वनि फाइल यानी कि साउंड फाइल के फॉर्मेट के बारे में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं प्लेन और फॉर्मेटेड टेक्स्ट के बारे में। Explain the concept of plain and formatted text, ये सवाल यहां पर दिया गया है जो कि यूनिट सेकंड के अंतर्गत पूछा गया था DCA second same में। ठीक है, तो इसका आंसर देखते क्या होता है। मुख्य रूप से देखो, कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनको एक्सप्लेन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब लाइक आप इसी सवाल की बात करते हो, इसी क्वेश्चन की बात करते हैं। ये प्रश्न ऐसा है, प्लेन टेक्स्ट और फॉर्मेटेड टेक्स्ट को समझाना है, इसको लिखना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि इस चीज को आप एक्सप्लेन कैसे करोगे। यहां पर आपके सामने जो अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है टेक्स्ट लिखा हुआ, नीचे वाले टेक्स्ट जो लिखे हैं वो प्लेन टेक्स्ट है, लेकिन ऊपर जो लिखा है वो बोल्ड है, थोड़ा सा बड़ा है, हेडिंग के फॉर्मेट में, वो फॉर्मेटेड टेक्स्ट है। अब इसको आप एक्सप्लेन कैसे करेंगे, इसीलिए इनके साथ इस प्रकार के प्रश्नों में आपको शब्दों के साथ खेलना पड़ेगा और ये कैसे होगा उसके लिए अपन आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले प्लेन टेक्स्ट क्या होता है ये आपको लिखना है, साइड हेडिंग बढ़िया अच्छे से लगा देना, उसमें लिख देना, कुछ पॉइंट के वाइज लिख सकते हो। प्लेन टेक्स्ट वह टेक्स्ट होता है जिसे आसानी से पढ़ा जा सकता है और इस टेक्स्ट का कोई फॉर्मेट नहीं होता है। आसान शब्दों में कहें तो प्लेन टेक्स्ट कोई फाइल या दस्तावेज हो सकता है जिसे हम आसानी से पढ़ सकते हैं। यह एक साधारण टेक्स्ट होता है जिसमें कोई विशेष स्टाइल नहीं होती, यानी कि फॉन्ट का आकार, बोल्ड फॉन्ट या इटैलिक नहीं होता है। प्लेन टेक्स्ट केवल पढ़े जा सकने वाले शब्दों को ही प्रस्तुत करता है, यह चित्र और ग्राफिक्स को प्रस्तुत नहीं करता है। ठीक है, प्लेन टेक्स्ट का बैकग्राउंड व्हाइट होता है और टेक्स्ट का कलर ब्लैक होता है। हम इसके कलर, साइज और फॉर्मेट को चेंज नहीं कर सकते हैं। सामान्य रूप से प्लेन टेक्स्ट को लिखने के लिए नोटपैड, वर्डपैड का इस्तेमाल किया जाता है। प्लेन टेक्स्ट का उपयोग टेक्स्ट फाइलों को स्टोर करने के लिए किया जाता है। हम माइक्रोसॉफ्ट नोटपैड, वर्डपैड, वर्ड के माध्यम से प्लेन टेक्स्ट बना सकते हैं। ठीक है, अब बात करो फॉर्मेटेड टेक्स्ट क्या होता है। फॉर्मेटेड टेक्स्ट एक ऐसा टेक्स्ट है जिसे दिखने में काफी अट्रैक्टिव होता है, जिसके कारण इसका इस्तेमाल महत्वपूर्ण जानकारी को दिखाने के लिए किया जाता है। आसान शब्दों में कहें तो यह डिजिटल टेक्स्ट है जो काफी स्टाइलिश होता है, जिसमें रंग, फॉन्ट, आकार शामिल होते हैं और इसको अट्रैक्टिव बनाते हैं। इस टेक्स्ट को हम वर्ड के साथ माध्यम से बना सकते हैं जिसमें फॉन्ट, आकार, कलर जैसे फीचर्स होते हैं और हम जरूरी टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। प्लेन टेक्स्ट की तुलना में यह अधिक आकर्षक होते हैं, जिसके कारण यूजर को इन टेक्स्ट को पढ़ते समय एक अच्छा अनुभव प्राप्त होता है। फॉर्मेटेड टेक्स्ट का मुख्य उद्देश्य सूचना को अच्छे तरीके से दिखाना होता है ताकि यूजर उसे अच्छे से समझ सके।
बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो आपको इसी प्रकार के मिलने वाले हैं। एग्जाम के समय पर कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना है, थोड़ी सी जानकारी आपको दे देता हूं। मुख्य रूप से क्या होता है, बहुत सारे ऐसे प्रश्न भी आपको पेपर के टाइम पे मिलेंगे जिसको एक्सप्लेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और हर चीज को आप रट नहीं सकते हो, याद नहीं कर सकते हो। इसके लिए आपको करना ये पड़ेगा, आपको अपनी समझ इस्तेमाल करनी पड़ेगी और चीजों को इस प्रकार से लिखना आना चाहिए आपको कि आप उसको किस प्रकार से एक्सप्लेन कर पाओगे। शब्द वही है, चीजें वही हैं, एक ही लाइन को चार प्रकार से लिखने की कला अगर आप में है तो किसी भी प्रकार के एग्जाम में आप फेल नहीं हो सकते हो। इस बात को याद रखिएगा और लिखने की प्रैक्टिस जारी रखें, क्योंकि 3 घंटे का एग्जाम है। 3 घंटे अगर आपने अभी से प्रैक्टिस आपकी नहीं है लिखने की और आप अचानक से 3 घंटे पेपर बस में लिखने के लिए बैठ जाएंगे तो बड़ी समस्या हो जाएगी। वहां पर आपकी हैंडराइटिंग बहुत गंदी आने लगेगी अगर आपके पास लिखने की प्रैक्टिस नहीं है तो। इस कारण से लिखने की प्रैक्टिस अभी से शुरू कर लें और अपनी हैंडराइटिंग पे विशेष रूप से ध्यान दें, समय का विशेष रूप से ध्यान दें कि आप कितने समय में कितनी स्पीड से लिख पा रहे हैं। एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत सारी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट होती है और एग्जाम से रिलेटेड और भी टिप्स आपको मैं जरूर चैनल के माध्यम से देता रहूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। माखनलाल यूनिवर्सिटी के dca second same में जो it trend एक सब्जेक्ट होता है, उस सब्जेक्ट के अंतर्गत यूनिट फर्स्ट, देखिए पुराना क्वेश्चन पेपर, इंपॉर्टेंट सवाल, इसमें से अपन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो अपन कर रहे हैं। और यहाँ पर पिछली क्लासेस में मल्टीमीडिया क्या होता है, देखो यूनिट फर्स्ट में मल्टीमीडिया क्या होता है, इसका प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, मल्टीमीडिया के कैरियर भविष्य से संबंधित परिभाषा, इससे रिलेटेड वीडियोस हमने आपको ऑलरेडी दे दिए हैं। आज अपन बात करने वाले हैं ध्वनि फाइल के स्वरूपों के बारे में। यूनिट सेकंड का पहला क्वेश्चन है, ध्वनि फाइल के स्वरूपों को परिभाषित कीजिए। और भी बहुत सारे जो क्वेश्चन पेपर हैं वो अपन सॉल्व करवाएंगे इस चैनल के माध्यम से, वीडियोस के द्वारा। तो अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। यहाँ पर dca और pgdca Makhanlal university से संबंधित, साथ ही साथ कंपटीशन एग्जाम से संबंधित जानकारी भी हम आपको बीच बीच में प्रदान करते रहेंगे। आज समझने वाले हैं ध्वनि फाइल के स्वरूप को परिभाषित कीजिए। इंपॉर्टेंट सवाल है, क्वेश्चन है जो पेपर में अक्सर पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या है? साउंड फाइल। साउंड फाइल आपने सुना, जैसे MP3 file. आपने देखो, सबसे पहली चीज ये समझ लो, कोई भी फाइल होती है ना उसका एक फॉर्मेट होता है। कोई भी फाइल, जैसे MS word है, MS word की फाइल के लास्ट में आपने पढ़ा होगा एक्सटेंशन .doc लगाया जाता है। एक्सेल होता है, उसका एक्सटेंशन जो होता है .xls लगाया जाता है। इसी प्रकार से पावर पॉइंट है, उसका जो एक्सटेंशन होता है वो .ppt लगाया जाता है। PDF file होती है, उसका एक्सटेंशन .pdf लगाया जाता है। इसी प्रकार से ऑडियो फाइल भी होती है। जैसे वीडियो फाइल की अगर बात करो, .mp4 file होती है, .mpeg file होती है, ठीक है। तो ये अलग अलग जितनी भी फाइल्स होती हैं जो बिट या बाइट से बनती हैं, उन सब के एक्सटेंशन होते हैं और हर किसी के एक्सटेंशन के आधार पर ही उसको आप बोल सकते हैं कि डिवाइड किया जाता है कि भाई ये किस प्रकार की फाइल है, उसकी पहचान होती है वो। इसी प्रकार से साउंड फाइल भी होती है। साउंड फाइल ऑडियो से रिलेटेड फाइल्स हैं, इसको हम ऑडियो फाइल्स भी कहते हैं। और इसमें मुख्य रूप से कितने प्रकार की ये साउंड फाइल होती है उसके बारे में अपन को सवाल में पढ़ना है। तो यहां पर आंसर देखते हैं। साउंड फाइल फॉर्मेट को ऑडियो फाइल फॉर्मेट भी कहा जाता है। यह एक ऐसा फाइल फॉर्मेट है जिसका इस्तेमाल कंप्यूटर या दूसरी डिवाइस पर ऑडियो या साउंड को स्टोर करने के लिए किया जाता है। साउंड को किसी कंप्यूटर या फोन में स्टोर करने के लिए अलग अलग फाइल फॉर्मेट की आवश्यकता होती है। देखो अलग अलग फाइल फॉर्मेट की आवश्यकता क्या होती है, तीन प्रकार की, मुख्य रूप से तीन कैटेगरी में बांटा गया है। पहली कैटेगरी है अनकंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट, ठीक है, पहली कैटेगरी है अनकंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट। दूसरी कैटेगरी है लॉसी कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट और तीसरी है लूजलेस कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट। ये तीन है, नाम याद रखिएगा। पहला अनकंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट की अगर बात करते हैं तो वह साउंड फॉर्मेट जिसे कंप्रेस नहीं किया गया होता उसे अनकंप्रेस्ड ऑडियो फॉर्मेट कहते हैं। अनकंप्रेस्ड होने की वजह से उस साउंड फॉर्मेट का साइज बहुत बड़ा होता है। अब कौन कौन सी अनकंप्रेस्ड फाइल फॉर्मेट होती है? एक होता है पीसीएम, नाम दिया पीसीएम, याद रखिएगा पीसीएम का पूरा नाम होता है पल्स कोड मॉड्यूलेशन। इसका इस्तेमाल एनालॉग सिग्नल को डिजिटल रूप में प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। आसान शब्दों में कहें तो यह एक साउंड फाइल फॉर्मेट है जिसका इस्तेमाल एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किया जाता है। ठीक बात। आप पीसीएम का उपयोग ज्यादातर सीडी डीवीडी में किया जाता है। इसे लीनियर पल्स कोड मॉड्यूलेशन के नाम से भी जाना जाता है। ये हो गया पीसीएम, याद रखिएगा पीसीएम का फुल फॉर्म होता है पल्स कोड मॉड्यूलेशन साउंड के अंतर्गत। WAV अगली है WAV। WAV का अर्थ होता है वेव फॉर्म, वेव फॉर्म इसको बोलते हैं, फुल फॉर्म जो है इसका। यह एक साउंड फाइल फॉर्मेट है जिसे 1991 में माइक्रोसॉफ्ट और IBM के द्वारा विकसित किया गया है। WAV का ज्यादातर इस्तेमाल मूवी और फिल्मों के साउंड को स्टोर करने के लिए किया जाता है क्योंकि यह बेहतर क्वालिटी का साउंड प्रदान करता है। यह विंडोज और मैक दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है। ठीक है, अगला है AIFF, ये ठीक है, AIFF ये भी अनकंप्रेस्ड के अंतर्गत आता है। इसका पूरा नाम ऑडियो इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट है। यह एक साउंड फाइल फॉर्मेट है जिसे एप्पल के द्वारा 1988 में विकसित किया गया था। इस साउंड फॉर्मेट को मैक सिस्टम के लिए विकसित किया गया था, हालांकि यह विंडोज और मैक दोनों को सपोर्ट करता है। वेब फाइलों की तरह AIFF फाइलों में भी कई प्रकार के ऑडियो होते हैं जिसमें PCM format में अनकंप्रेस्ड ऑडियो होता है, तो ये भी अनकंप्रेस्ड के अंतर्गत ही आता है। अब बात करते हैं लॉसी फाइल फॉर्मेट की। लॉसी कंप्रेस्ड क्या होता है? वह साउंड फॉर्मेट जिसको कंप्रेस करने के बाद साउंड की क्वालिटी कम हो जाती है, अर्थात साउंड की क्वालिटी में नुकसान होता है, उसे लॉसी कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट कहते हैं। इसमें साउंड या ऑडियो को कंप्रेस करने के बाद ऑडियो फाइल का साइज बहुत कम हो जाता है। हम हमेशा अनकंप्रेस्ड फाइल को स्टोर करके नहीं रख सकते क्योंकि उसका साइज बहुत अधिक होता है, इसलिए हमें साउंड को कंप्रेस करना पड़ता है। लेकिन अब देखो कंप्रेस करने में कौन कौन सी फाइल है जो अपनी क्वालिटी खो देती। पहला MP3, सबसे ज्यादा आपने MP3 file के बारे में सुना होगा।
MP3 की full form MPEG audio layer 3 होती है। MP3 एक तकनीक है जिसे 1993 में MPEG यानी कि moving picture expert group, MP, देखो मैं आपको फुल फॉर्म बताता जा रहा हूं, ये जो फुल फॉर्म मैं आपको जितने बता रहा हूं ये कंपटीशन एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए फुल फॉर्म जरूर कहीं पर नोट डाउन करते चलिएगा। MPEG moving picture expert group के द्वारा डेवलप किया गया है। यह एक ऐसी विधि है जिसका इस्तेमाल साउंड सीक्वेंस को छोटी फाइल में बदलने के लिए करते हैं। MP3 फाइलों को बहुत कम मेमोरी स्पेस की आवश्यकता पड़ती है, इनका आकार काफी छोटा होता है। इन फाइलों का इस्तेमाल गाने या पूरे CD data को रखने के लिए भी किया जाता है। कंप्यूटर में हजारों MP3 फाइलों को स्टोर किया जा सकता है क्योंकि इनका आकार बहुत छोटा होता है। यह संगीत फाइलों के लिए लोकप्रिय ऑडियो फॉर्मेट होता है। MP3 का मुख्य उद्देश्य उन साउंड को हटाना है जो मानव के कानों को नुकसान पहुंचा सकती है या उनके सुनने योग्य नहीं है। ओके, चलो अगला है AAC। इसका पूरा नाम है एडवांस ऑडियो कोडिंग। इसका आविष्कार 1997 में MP3 के बाद किया गया। AAC फाइलों को कंप्रेस करने के लिए जिन एल्गोरिथम का उपयोग किया जाता है वह MP3 की तुलना में अधिक जटिल होते हैं। एडवांस ऑडियो कोडिंग में साउंड की क्वालिटी काफी अच्छी होती है। इसका उपयोग YouTube, Android, iOS, iTunes, PlayStation के द्वारा किया जाता है। चलो अगला है WMA file. WMA का पूरा फुल फॉर्म जो है विंडोज मीडिया ऑडियो। इसका आविष्कार माइक्रोसॉफ्ट ने 1999 में किया था। इसका इस्तेमाल विंडोज पर किया जाता है। इसे MP3 की कुछ कमियों को दूर करने के लिए बनाया गया है। इसका अर्थ है यह है कि MP3 audio format जो कमियां है वो WMA में नहीं होंगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला जो तीसरी कैटेगरी है वह है लूजलेस कंप्रेस्ड साउंड कंप्रेशन। वह साउंड फॉर्मेट जिसको कंप्रेस करने के बाद साउंड की क्वालिटी कम नहीं होती, अर्थात साउंड की क्वालिटी में कोई नुकसान नहीं होता। इसे लूजलेस कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट कहते हैं। इसमें ऑडियो फाइल का साइज भी कम हो जाता है और क्वालिटी भी कम नहीं होती है। कौन कौन से एग्जांपल है? दो एग्जांपल यहां पर दिए। एक है FLAC, free lossless audio code. इसमें 50% तक साउंड को कंप्रेस करने के बाद भी क्वालिटी लॉस नहीं होती। यह एक लोकप्रिय विधि है। इस विधि का आविष्कार 2001 के शुरुआत में किया गया था। यह सभी डिवाइस के कंप्यूटर को सपोर्ट करता है। और लास्ट इसमें है .alac। इसका पूरा नाम है Apple lossless audio codec. Apple इसका आविष्कार 2004 में एप्पल के द्वारा किया गया था और इसे हम एप्पल लाइसेंस भी कह सकते हैं। यह FLAC से थोड़ा कम कुशल यानी कि कम एफिशिएंट होता है। तो आज की वीडियो में अपन ने देखा कौन कौन से साउंड फाइल फॉर्मेट होते हैं। मुख्य रूप से तीन कैटेगरी में बांटा गया है, अनकंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट, दूसरा लॉजी कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट, तीसरा लूजलेस कंप्रेस्ड sound format. आशा करता हूं आज के वीडियो में आपको जानकारी समझ में आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। dca second same और pgdca second same के अंतर्गत एक सवाल आता है e-democracy को लेकर कि e-democracy क्या होती है। देखिए, सबसे पहली बात यह कि dca वाले हों सेकंड सेम या pgdca वाले हो सेकंड सेम, दोनों के में it trend जो सब्जेक्ट है वो कॉमन है। इस कारण से सवाल दोनों के सिलेबस एक जैसे हैं, सवाल एक जैसे हैं। इस कारण से ये जो वीडियो है ये dca second वालों के लिए भी काम आएगी और pgdca second वालों के भी काम आएगी। ठीक है, चलो अब बात करते हैं ई लोकतंत्र या e-democracy के बारे में। तो e-democracy से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे नोट्स या लिखी हुई बातें आपको पढ़ने को मिल जाएंगी जहां पर ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाता है कि भैया e-democracy क्या होती है। आपने बहुत सारे नोट्स पढ़े होंगे, बहुत सारी आपने थ्योरी पढ़ी होगी, लेकिन e-democracy को सही तरीके से एक्सप्लेन किसी भी थ्योरी में नहीं किया जाता, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे शब्द यहां पर इस्तेमाल किए जाते हैं जो लोगों के सिर के ऊपर से चले जाते हैं, लोगों की समझ के बाहर चले जाते हैं। तो अंततः उनको क्या करना पड़ता है, इन चीजों को रट के जाना पड़ता है कि भैया रट लेते हैं, याद कर लेते हैं, अगर पेपर में आता है तो इसको लिखना पड़ेगा। इस कारण से तो यहां पर e-democracy को मैं अपने तरीके से थोड़ा सा समझाने का प्रयास करूंगा, अगर आपको चीजें समझ में आ जाती ताकि आप इसको अपने मन से लिखने का प्रयास कर सकें। तो यहां पर e-democracy के पहले अपन को शब्द समझना पड़ेगा कि डेमोक्रेसी क्या होती है ना। तो लोकतंत्र के बारे में सबने सुना होगा। लोकतंत्र का मतलब ये होता है कि जनता को बहुत सारे छूट दी जाती है, या जनता के लिए जनता खुद का एक प्रतिनिधि चुनता है जो जनता के लिए काम करता है। तो लोकतंत्र का मतलब हो गया जनता का राज, है ना। जनता का राज इसको बोलते हैं कि भैया जनता का ही राज चल रहा है, जो उसका राजा होगा उसको जनता चुनेगी और जनता के कहे अनुसार वो काम करेगा। तो इसको बोलते हैं लोकतंत्र। जैसे आज के समय में होता है लोकतंत्र है, ठीक है। चुनाव होता है, लोग चुनते हैं किसी एक व्यक्ति को, फिर अपनी जानकारी या सुझाव दिया जाता है किसी भी मुद्दे पर, इसको बोलते हैं लोकतंत्र। इसी चीज को अगर हम e-democracy से कनेक्ट करके देखते हैं तो e-democracy में ये होता है कि ये चीजें जो लोकतंत्र या जो जनता का राज है, जब ये इंटरनेट या ऑनलाइन माध्यम से इसको प्रदर्शित किया जाता है तो उसको हम e-democracy का नाम देते हैं। अब e-democracy में क्या होता है, आपने देखा होगा चुनाव होता है। चुनाव के पहले क्या होती है, वोटिंग होती है। मतलब किस प्रकार की वोटिंग, एक आप बोलते हैं कि एक इंटरनेट पर पोल किया जाता है कि भाई किसकी पार्टी आने वाली है या किसकी तरफ रुझान ज्यादा है लोगों का। तो ये जो ई वोटिंग की जाती है, ये जो चुनाव के पहले ये जो नतीजे बता देते हैं कि भाई इस पार्टी के जो ज्यादा लग रहा है, चांसेस ज्यादा लग रहा है। तो e-democracy का कुल मिलाकर मतलब ये हो गया कि इंटरनेट के माध्यम से लोगों से सुझाव लेना, लोगों की जानकारी प्राप्त करना, उनसे उनके मन की बात जानना कि वो क्या सोचते हैं। जब लोगों की या लोकतंत्र की बात करते हैं कि भैया यहां पर देश की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, कानून से संबंधित जानकारियों के लिए या उनमें होने वाले जो भी बदलाव होते हैं या उनसे जो भी आप सजेशन लेना चाहते हैं, तो आज के समय में व्यक्तिगत राय लोगों से लेना ये e-democracy के अंतर्गत आता है। तो आज के समय में इंटरनेट पे बहुत सारे ऐसे माध्यम, ऐसे पोल अवेलेबल हैं जिसके माध्यम से सरकार या कोई भी ऐसे प्राइवेट कंपनी या जो भी व्यक्ति कार्य कर रहा है समाज से संबंधित, वो लोगों से राय लेता है। इस प्रकार का लोकतंत्र जो इंटरनेट के माध्यम से या कंप्यूटर के माध्यम से जारी किया जाता है, चलाया जाता है, इस प्रकार के लोकतंत्र को e-democracy कहते हैं। मेरे हिसाब से ये जो शाब्दिक परिभाषाएं लिखी हुई हैं विभिन्न किताबों में, विभिन्न जगहों पर, उसके हिसाब से उसका निचोड़ जो मुझे समझ में आया वो मैंने आपको बताया। आपका क्या इसके प्रति विचार है, आप क्या कहना चाहते हैं, आपके हिसाब से लोकतंत्र को और कैसे अच्छे से हम डिफाइन कर पाएंगे, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। DCA second sem IT trend subject के अंतर्गत लास्ट कुछ वीडियोस में हमने आपको यूनिट सेकेंड के प्रश्नों के उत्तर दिए थे, जैसे कि ध्वनि फाइल यानी कि साउंड फाइल से रिलेटेड सवाल था, प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेटेड टेक्स्ट से रिलेटेड सवाल था। आज बात करने वाले यूनिट थर्ड की। यूनिट थर्ड में सबसे पहला क्वेश्चन जो आया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है साइबर क्राइम क्या है, how can we protect it, आप इससे किस प्रकार से बच सकते हैं, कौन कौन से उपाय होते हैं, इसके बारे में आज के वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा और भी dca first, dca second, pgdca first, pgdca second के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को जानकारी देते रहेंगे। इसलिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का प्रश्न है साइबर क्राइम क्या है। तो जैसे कि आपको पता है कि आज के समय में इंटरनेट के माध्यम से या इंटरनेट या ऑनलाइन माध्यम से बहुत सारे काम होते हैं, लाइक ऑनलाइन शॉपिंग होती है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होते हैं, और इस प्रकार के काम को लेकर बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इनका गलत फायदा उठाते हैं। तो इसके हिसाब से साइबर क्राइम क्या होता है, परिभाषा देख लेते हैं। यह एक ऐसा कार्य है जो गैर कानूनी है तथा जिसमें सूचना तकनीकी या कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। आधुनिक युग में बहुत से गैर कानूनी काम या अपराध करने के लिए कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि चोरी, धोखाधड़ी, जालसाजी, शरारत आदि। सूचना तकनीकी प्रगति ने आपराधिक गतिविधियों के लिए नई संभावनाएं भी बनाई हैं। इन प्रकार के अपराधों से निपटने के लिए साइबर लॉ बनाया गया है। साइबर क्राइम को दो तरीकों में बांटा गया है, दो कैटेगरी वाइज इनको बांटा गया है। अब यहां पर बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं जिनके अंतर्गत मुख्य रूप से कौन कौन से साइबर क्राइम आते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले एक होता है unauthorised access and hacking. Unauthorised access and hacking, ये वर्ड आपने कई जगह पर सुना होगा।
अब इसके अंतर्गत क्या होता है, किसी भी कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क में बिना अनुमति के प्रवेश करने को अनऑथराइज्ड एक्सेस या हैकिंग कहा जाता है। अनाधिकृत व्यक्ति द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क में किया गया कोई भी कार्य इस अपराध की श्रेणी में आता है। जो व्यक्ति किसी नेटवर्क में अनाधिकृत तरीके से प्रवेश करता है उसे हैकर कहा जाता है। हैकर ऐसे प्रोग्राम बनाते हैं जो वांछित नेटवर्क पर आक्रमण कर सकते हैं। इस प्रकार की कार्य साधारणतः वित्तीय अपराधों में बहुतायत में होते हैं। इसके अलावा दूसरी जो इसका प्रकार है वो है डेटा थेफ्ट, यानी कि डेटा चोरी करना। किसी संस्था या व्यक्ति या कंप्यूटर नेटवर्क में अधिकृत व्यक्ति की अनुमति के लिए बिना उसके कंप्यूटर के डेटा को कॉपी करना, उसे शेयर करना या डेटा चोरी के अपराध की श्रेणी में आता है। किसी अनाधिकृत व्यक्ति द्वारा किसी अन्य व्यक्ति या संस्था की अनुमति के बिना डेटा कॉपी करना गैर कानूनी माना जाता है। तो ये सेकंड कैटेगरी हो गई डेटा थेफ्ट। देखिए मैं आपको थ्योरी इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि आपको एग्जाम में थ्योरी ही लिखना पड़ेगा, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि क्या साइड हेडिंग डालना है, उस साइड हेडिंग के अंतर्गत आपको क्या टॉपिक है, क्या ऐसी जानकारी जो लिखना है, क्योंकि आप इन चीजों को रट नहीं सकते हैं। आप वर्ड टू वर्ड, जैसे स्कूल में हुआ करता था कि वर्ड टू वर्ड प्रश्न उत्तर जो है रटा जाता था, लेकिन अब आप इन चीजों को रट नहीं सकते, इनको आपको समझना पड़ेगा। तो आपको साइड हेडिंग को आप समझ लें कि क्या होता है, उसके बाद जो उसके अंतर्गत जानकारी उसका मूल समझ लें, बेसिक समझ लें और उसको अपनी भाषा में आपको लिखना होगा। इसलिए लिखने की प्रैक्टिस जारी रखना। तीसरा प्रकार है कंप्यूटर वायरस को फैलाना। जो प्रोग्राम किसी कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क की अनुमति के बिना कंप्यूटर में प्रवेश कर लेते हैं उन्हें कंप्यूटर वायरस की श्रेणी में डाला जाता है। साधारणतः वायरस या वॉर्म प्रोग्राम का काम किसी अन्य के कंप्यूटर के डेटा को खराब करना है, इसीलिए कोई व्यक्ति या संस्था किसी ऐसे प्रोग्राम को अनावश्यक रूप से फैलाते हैं तो उन्हें इस अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। तीसरा प्रकार हो गया क्या आपका स्प्रेडिंग वायरस। अब चौथा प्रकार है identity theft करना, यानी पहचान चुराना। किसी अन्य व्यक्ति की पहचान चुराकर कंप्यूटर नेटवर्क पर कार्य करना इस अपराध श्रेणी में आता है। कंप्यूटर नेटवर्क पर स्वयं की पहचान बनाकर स्वयं को दूसरे के नाम से प्रस्तुत करना, उसके नाम पर कोई घपला करना, बेवकूफ बनाना IT act के अंतर्गत अपराध है। इसके अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति का पासवर्ड का प्रयोग करना, डिजिटल सिग्नेचर की नकल करना भी इस अपराध की श्रेणी में आते हैं। किसी अन्य के नाम का प्रयोग कर अवांछित लाभ लेना, धोखाधड़ी करना इस अपराध के कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा ट्रोजन अटैक एक कहलाता ऑप्शन इसके अंतर्गत आता है। ट्रोजन उस प्रोग्राम को कहा जाता है जो दिखते तो उपयोगी हैं लेकिन उनका कार्य कंप्यूटर नेटवर्क को नुकसान पहुंचाना होता है। ये कुछ कैटेगरी थी जो कंप्यूटर या साइबर क्राइम के अंतर्गत आती है, कंप्यूटर से संबंधित जो क्राइम किए जाते हैं। अब इनसे बचने के क्या तरीके हो सकते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। साइबर अपराध से बचने के उपाय, सबसे पहली चीज तो लॉगिन आईडी तथा पासवर्ड सुरक्षित रखना चाहिए, समय समय पर इसे परिवर्तित करते रहना चाहिए। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का प्रयोग करना चाहिए, फायरवॉल का प्रयोग करना चाहिए। आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में एक फायरवॉल ऑप्शन होता है जिसका हमेशा प्रयोग करना चाहिए। डेटा की बैकअप या कॉपी हमेशा रखें ताकि आपका डेटा कभी डिलीट हो जाता है या किसी कारण से चोरी होता है तो आप उसका बैकअप आपके पास हमेशा रहे। प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग करें। डेटा को इनक्रिप्टेड फॉर्म में बदलकर भेजना व रिसीव करना चाहिए। इनक्रिप्टेड फॉर्म में क्या होता है, डेटा आपका सुरक्षित हो जाता है, जिससे डेटा कोई भी हैकर या किसी भी प्रकार के ऐसे अविश्वसनीय लोग जो आपके बिना परमिशन के डेटा एक्सेस करना चाहते हैं उन तक ये डेटा नहीं पहुंच पाता है। आज के समय में साइबर क्राइम बहुत ज्यादा स्तर पर बढ़ रहा है, इससे आप सभी को बचना चाहिए और देखकर समझकर ही किसी भी प्रकार से इंटरनेट का या कंप्यूटर के आने वाले जितने भी ईमेल हैं या SMS है उनका उपयोग करना चाहिए। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में एक नई जानकारी के साथ। DCA second sem pgdca second sem के IT trend subject के अंतर्गत आज का जो प्रश्न है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, जिसको आज समझाने का प्रयास करूंगा आप लोगों को। प्रश्न है हैंड ऑफ क्या कहलाता है। बहुत सारे लोग जो है सवाल को छोड़ देते हैं। ये जो मोबाइल कंप्यूटिंग से रिलेटेड सवाल है, मोबाइल स्विचिंग ऑफिस से रिलेटेड सवाल है, ये इन प्रश्नों को छोड़ देते हैं और यही प्रश्न एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जिस कारण से उनको समस्या आती है। और छोड़ने का कारण यह है क्योंकि इनको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया कि भाई हो क्या रहा है एक्चुअली में। इस कारण से प्रयास करूंगा हैंड ऑफ की क्या प्रक्रिया होती है इसको आप समझ लो ताकि आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन करके आ सको। ठीक है, चलो इसको देखते हैं। हैंड ऑफ में एक्चुअली बताया ये गया है क्या होता है, थोड़ा सा मैं इसका बेसिक समझाने का पहले प्रयास करूंगा। मान लो दो नेटवर्क हैं, एक यहां पर टावर लगा हुआ है, मोबाइल का टावर लगा हुआ है, एक मोबाइल टावर ये लगा हुआ है। ठीक है, इसको आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि ये मोबाइल के टावर लगे हुए हैं। ठीक, मान लो ये एक टावर है और एक टावर ये लगा हुआ है मोबाइल का। अब आपके सिग्नल जो है उसकी रेंज लगभग मोबाइल के सिग्नल की रेंज इस ये जो टावर लगा है उस टावर में यहां तक इसकी सिग्नल की रेंज आ रही है, और ऐसे ही ये वाला जो टावर है इसकी रेंज इस प्रकार से यहां तक आ रही है। ठीक है, अब ये कहीं का एरिया है, मान लो ये आपका ये वाला जो एरिया है, सपोज आपने बोला भैया ये जबलपुर है और ये आपका जो एरिया पड़ जाता है ये आपका मान लो यहाँ पर सिहोरा है। ठीक, जो आसपास के लोग होंगे वो समझते होंगे, ये मान लो जबलपुर है, ये मान लो सिहोरा है। अब यहाँ का नेटवर्क जो है इस पूरे एरिया में कवर कर रहा है, यहाँ का नेटवर्क इस पूरे एरिया को कवर कर रहा है। अब मान लो कोई व्यक्ति, एक व्यक्ति है जो यहां से जबलपुर से चलना चालू करता है गाड़ी में बैठ के अपने, और यहां से चलते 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 वो सिहोरा जा रहा है। सिहोरा जाते समय रास्ते में बीच में एक ऐसा एरिया पड़ेगा उसको जहां पर वो जबलपुर के नेटवर्क को छोड़ेगा और सिहोरा के नेटवर्क को पकड़ेगा। ठीक है, ये प्रक्रिया होगी। मतलब जब उसके मोबाइल पर क्या होगा, जबलपुर का नेटवर्क खत्म होगा और सिहोरा का नेटवर्क स्टार्ट होगा। तो इस जगह पर ये बीच का जो एरिया कहलाएगा, जहां पर ये जो नेटवर्क है, ये जो फ्रीक्वेंसी है इसके मोबाइल की, वो क्या होती है, स्विच होती है। इस जगह को या इस प्रक्रिया को बोलते हैं हैंड ऑफ। हैंड ऑफ किसको बोलते हैं एक्चुअली प्रक्रिया को ये बताता हूं। यहां पर जब ये ट्रांसफर होता है ना, तब दो चीजें हो सकती है। या तो अगर मान लो वो कंटिन्यू बात कर रहा है, बात करते करते वो उस जगह को क्रॉस करता है जहां पर दोनों नेटवर्क अवेलेबल थे, उस जगह को क्रॉस करता है, तो या तो स्विच करते समय उसका कॉल ड्रॉप हो जाए, बंद हो जाए, या तो कॉल बंद हो जाए, डिस्कनेक्ट हो जाए, क्योंकि नेटवर्क चला जाएगा अचानक से, ठीक। या तो ये दूसरा काम हो जाए कि ड्रॉप ना होने की जगह वो एक नेटवर्क को छोड़ के दूसरे नेटवर्क में स्विच हो जाए, तुरंत स्विच हो जाए बिना कॉल ड्रॉप हुए। अगर आप बात कर रहे हो तो बात करते करते आपका नेटवर्क चेंज हो गया, लेकिन आपका फोन बंद नहीं हुआ, कटा नहीं नेटवर्क के कारण से। तो इस प्रकार की प्रक्रिया जब आप एक रेडियो स्टेशन से यानी कि एक फ्रीक्वेंसी से दूसरी फ्रीक्वेंसी में स्विच कर जाते हो बिना कॉल ड्रॉप किए, इस प्रक्रिया को बोला जाता है हैंड ऑफ की प्रक्रिया। हैंड ऑफ मतलब हाथ मिलाना एक प्रकार से इसको बोलते हैं, जहां पर एक नेटवर्क को दूसरे नेटवर्क के साथ स्विच कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, तो इसको बोला जाता है हैंड ऑफ की प्रक्रिया। मोबाइल कंप्यूटिंग के अंतर्गत ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है IT trend के सब्जेक्ट के अंतर्गत। आशा करता हूं ये जो कॉन्सेप्ट था ये आपको समझ में आया होगा कि हैंड ऑफ की प्रक्रिया क्या होती है और किस प्रकार से ये काम करती है। आप इसको अपने शब्दों में भी एक्सप्लेन करके आ सकते हैं। अगर इसकी एक परिभाषा की बात करेंगे, इसकी परिभाषा क्या कहलाएगी, तो परिभाषा के लिए मैं आपको यहां पर परिभाषा दिखा देता हूं। हैंड ऑफ तब इंप्लीमेंट होता है, यहां पर आप पढ़ पाएंगे, हैंड ऑफ तब इंप्लीमेंट होता है जब कॉल एक रेडियो चैनल से दूसरे रेडियो चैनल में ट्रांसफर होती है। इस ट्रांसफर में मोबाइल इक्विपमेंट एक सेल को छोड़ता है तथा दूसरे सेल में प्रवेश करता है। जब यह मोबाइल यूजर एक सेल को छोड़ता है तो रिसेप्शन कमजोर होता है। इस बिंदु पर सेल साइट एक हैंड ऑफ के लिए रिक्वेस्ट करता है। मोबाइल टेलीफोन कॉल को एक नए सेल में स्ट्रांग फ्रीक्वेंसी चैनल में स्विच करता है। यह यूजर को अलर्ट या रुकावट के बिना होता है। यूजर को हैंड ऑफ का कोई नोटिस नहीं, मतलब आपको पता भी नहीं चलता कब आपका नेटवर्क स्विच हो गया। तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है हैंड ऑफ की प्रक्रिया। आशा करता हूं आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। आज की क्लास में समझने वाले हैं मोबाइल स्विचिंग ऑफिस क्या होता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही साथ में मोबाइल स्विचिंग ऑफिस अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। वो क्या होता है उसको समझ लेते हैं। आप रोज कॉल करते हैं, किसी न किसी व्यक्ति को कॉल करते हैं, मोबाइल पे कॉल करते हैं, टेलीफोन पे कॉल करते हैं।
आप अलग अलग जगह पर कॉल करते हैं, तो आपने कभी ये सोचा है कि ये कॉल हमारा एक ही मोबाइल से अलग अलग लोगों को कैसे लगता है या कैसे स्विच होता है, इन सब चीजों के बारे में ये सारा काम जो होता है ये मोबाइल स्विचिंग ऑफिस का होता है। क्या होता है इसको थोड़ा सा डेफिनेशन के बारे में देख लेते हैं। मोबाइल टेलीफोन स्विचिंग ऑफिस, इसको अपन मोबाइल स्विचिंग ऑफिस या मोबाइल टेलीफोन स्विचिंग ऑफिस भी कहते हैं। एक PSTN केंद्रीय कार्यालय के मोबाइल के बराबर है। MTSO में मोबाइल फोन कॉल को ध्यान से पढ़िएगा, MTSO यानी कि मोबाइल टेलीफोन स्विचिंग ऑफिस में मोबाइल फोन कॉल को रूट करने के लिए, रूट करने के लिए मतलब उसको रास्ता दिखाने के लिए स्विचिंग उपकरण या मोबाइल स्विचिंग सेंटर शामिल होते हैं। ठीक है, स्विचिंग उपकरण मतलब आपके कॉल को स्विच करने के लिए, आपके कॉल को कनेक्ट करने के लिए यहां पर मोबाइल स्विचिंग सेंटर शामिल होते हैं। इनमें उन सेल साइटों को नियंत्रित करने के उपकरण भी शामिल है जो MSC से जुड़े हैं। ठीक है, अब आपने देखा हैंड ऑफ, पिछली जो वीडियो था हमने हैंड ऑफ के बारे में बात किया था। हैंड ऑफ में भी जब एक नेटवर्क से आप दूसरे नेटवर्क में प्रवेश करते हो तो आपका कॉल विदाउट ड्रॉप ही स्विच हो जाता है। तो ये काम कर कौन रहा था? जो हैंड ऑफ की प्रोसेस या हैंड ऑफ की जो रिक्वेस्ट भेजी जाती है वो किसके द्वारा भेजी जाती है? वो भेजी जाती है मोबाइल स्विचिंग ऑफिस के माध्यम से। और केवल ना केवल मोबाइल की बात करें या हैंड ऑफ की बात करें, और भी बहुत सारी ऐसी प्रक्रिया होती है जो मोबाइल स्विचिंग ऑफिस के माध्यम से की जाती है। सभी सेल्युलर सिस्टम में कम से कम एक MTSO होता है जिसमें कम से कम एक MSC होता है। MSC यानी मोबाइल स्विचिंग जो आपकी कंपनी होती है, मोबाइल साइटों के साथ साथ स्थानीय टेलीफोन प्रणाली पर कॉल स्विच करने, बिलिंग डेटा रिकॉर्ड करने और सेल साइट ऑपरेटरों से डेटा संसाधित करने के लिए जिम्मेदार होता है। तो मोबाइल टेलीफोन स्विचिंग ऑफिस एक बहुत ही आवश्यक भाग होता है। किसी भी प्रकार से जब आप मोबाइल पे बात करते हो, हैंड ऑफ की प्रक्रिया की बात करें या कॉल स्विच के बारे में बात करें, तो यहां पर MS जो आपका मोबाइल स्विचिंग ऑफिस है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अब एक चीज और समझा देता हूं, थोड़ा सा एक बेसिक जानकारी इसके बारे में देता हूं आपको। आपने कभी देखा होगा कि जैसे आप किसी व्यक्ति को कॉल करते हैं, टेलीफोन नंबर की अगर बात करते हैं, हम टेलीफोन नंबर की बात करते हैं, तो प्रत्येक शहर में एक एक्सचेंज ऑफिस होता है, मतलब उस टेलीफोन का एक्सचेंज ऑफिस। जैसे BSNL की बात करें पहले समय की, अब तो मोबाइल की बात करते हैं, लेकिन अभी पहले की BSNL की बात करें अगर, जैसे मान लो जबलपुर है, जबलपुर में पूरे जबलपुर का जो एरिया कोड है वो है 0761, ठीक है, 0761। उसके बाद 2890, मान लो ये हो गया आपका एरिया वाइज चेंज होता है, और लास्ट के तीन डिजिट नंबर, कोई भी एक नंबर अपन उठाते हैं तो ये जो लास्ट के तीन होते हैं ये लोकल नंबर कहलाते हैं, ये लोकल नंबर कहलाते हैं। मतलब अगर कोई लोकल व्यक्ति जबलपुर का, जबलपुर में कोई व्यक्ति है तो वो 111 या जो भी आपका लोकल नंबर है उस नंबर से वो कॉल करता है।
अब 2890 क्या हो गया, ये आपका डिस्ट्रिक्ट का नंबर कहला गया, और जो 076 ये आपका एरिया का नंबर कहला गया। ये 2890 चार अंक है, ये आपका एरिया वाइज नंबर डिवाइड हो गया, ठीक है। और ये जो 0761 है ये आपका पूरा जिले का डिस्ट्रिक्ट का नंबर डिवाइड हो गया। अब इसी प्रकार से कोई दूसरे शहर की बात कर लो, मान लो कोई दूसरा शहर है जहां का कोड ये है और वहां का नंबर कुछ है और है, लास्ट में कुछ और नंबर वहां पे लिखा हुआ है। इस प्रकार से दूसरे शहर में भी होगा। अब ये कैसे काम करता है? काम ऐसे करता है कि आप अपने लोकल नंबर से आपने कॉल लगाया, मान लो इस नंबर को डायल किया 0765 और जो भी नंबर था इसको डायल किया। रिक्वेस्ट पहले जाएगी आपके जो एरिया वाले उसमें है ऑफिस है वहां पर, एरिया से जो आपका डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है वहां पर, इस डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में चेक किया जाएगा सबसे पहले यहां पर कि किस डिस्ट्रिक्ट में कनेक्ट किया गया है, उस डिस्ट्रिक्ट में स्विच किया जाएगा। फिर उस डिस्ट्रिक्ट से चेक किया जाएगा कि कौन कौन से एरिया है जहां पर ये कनेक्ट किया गया है, उस एरिया में कनेक्ट किया जाएगा। फिर उस एरिया से ये देखा जाएगा कि किस नंबर पर कनेक्ट किया गया, फिर उस नंबर पर कनेक्ट किया जाएगा। मतलब यहां पर कॉल को स्विच करने के लिए जितने भी ऑफिस बनाए जाते हैं, छोटे छोटे ऑफिस होते हैं, इनको हम मोबाइल स्विचिंग ऑफिस के नाम से भी जान सकते हैं। तो इस प्रकार से मोबाइल स्विचिंग ऑफिस आपके कॉल को डाइवर्ट करने, कॉल को रूट करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग होता है। इस सवाल को अच्छे से समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, किताबों से पढ़ लीजिएगा, इंटरनेट से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर ये आता है तो इसके बारे में थोड़ी डिटेल में आपको जानकारी लिखनी पड़ेगी। मिलते हैं अगली क्लास में। DCA second sem IT trend unit 4 में ये सवाल आप, ये प्रश्न जो दिया गया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, आप 100% लिख के रख लो, ये पेपर में आने वाला है। इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स, क्योंकि आज के समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये जो वर्ड है ना, ये बहुत ज्यादा सुनने में आ रहा है because of ChatGPT. ChatGPT के बारे में आपने सुना होगा, अगर आपको नहीं है जानकारी हमें कमेंट करो, अगर आप जानना चाहते हो उसके बारे में मैं आपको जरूर एक वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा, ताकि आप भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग कर कर नई नई चीजें सीख सको, ठीक है। तो सवाल यहां पर, प्रश्न यहां पर आता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स को समझाइए। क्या होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, AI जिसको हम बोलते हैं। आपने रोबोट मूवी जरूर देखी होगी, रजनीकांत की एक मूवी आई थी रोबोट मूवी, जिसमें AI का प्रयोग करके एक रोबोट को इंसान की तरह सोचने या इंसान की तरह काम करने लायक बनाया गया था। ये शक्ति है, ये पावर है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, जिसको अपन हिंदी में कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी कह सकते हैं। ये एक ऐसी कृत्रिम बुद्धिमत्ता को हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी इंटेलिजेंस, एक ऐसा मशीन है जो मानव के द्वारा बनाई गई है, लेकिन ये वो सारे काम करने के लिए सक्षम है जो मानव उससे करवाना चाहता है। ये एक ऐसी मशीन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अगर शाब्दिक परिभाषा की बात करते हैं जो आपको एग्जाम में लिखना है वो क्या है, जब हम किसी कंप्यूटर को इस तरह तैयार करते हैं कि वह मनुष्य की बुद्धिमत्ता की तरह कार्य कर सके, उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। अर्थात जब हम किसी मशीन के इस मशीन में इस तरह के प्रोग्राम सेट करते हैं कि वह एक मनुष्य की भांति कार्य कर सके, उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है। अब आज के समय में आप देख रहे हैं कि बहुत सारे रोबोट्स हो गए, गेम्स भी आते हैं, एआई से रिलेटेड गेम्स भी आज के समय में आने लगे हैं। और सबसे बड़ा जो इसका एग्जाम्पल है वो है चैट जीपीटी, जो आज के समय में बहुत ज्यादा चल रहा है। एआई से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके माध्यम से आप बहुत कुछ कर सकते हैं, जिसके बारे में अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट जरूर करिएगा कि आपको एआई से रिलेटेड और भी वीडियोस चाहिए, ताकि हम उसके संबंधित और जानकारी आपको प्रोवाइड करें सिलेबस के बाहर। ठीक है, अब देखो मेरिट्स डीमेरिट्स की बात करते हैं, फायदे नुकसान की बात करते हैं। फायदे बहुत सारे हैं, नुकसान भी बहुत सारे हैं। फायदे क्या है ये समझ लो। पहला फायदा जीपीएस तकनीक जो आई थी, ये जो एआई के माध्यम से जीपीएस तकनीक आई, उससे आप बहुत कुछ कर सकते हो। आप नेविगेशन कर सकते हो, रास्ता ढूंढ सकते हो। जो गूगल मैप चलता है वो आपका नेविगेशन जीपीएस के माध्यम से चलता है। जीपीएस से आप किसी रास्ते को ढूंढ सकते हो, या आपका कोई चीज है, लाइक आप देखते हो किसी बड़े शहरों में जब गाड़ियां होती हैं वो आपको सेल्फ ड्रिवन कार को आपको प्रोवाइड करवा दिया जाता है, लेकिन उसके अंतर्गत क्या होता है, जीपीएस लगा होता है जिससे वो ट्रैक कर सकते हैं कि उनकी गाड़ी अभी हाल फिलहाल कहां पर है। तो जीपीएस एक बहुत अच्छा माध्यम, एक अच्छी खोज है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंतर्गत है, जिसके माध्यम से आप नेविगेशन बहुत आसान हो गया है। रोजमर्रा के कार्यों में इसका इस्तेमाल होने लगा है। हमारे स्मार्टफोन, कंप्यूटर में भी इसका इस्तेमाल होता है, बैंकिंग संस्थान में इन सभी का इस्तेमाल होता है। बहुत सारी ऐसी जगह है जो आज के समय में लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करते हैं। खनिज, पेट्रोल और ईंधन की खोज में इसका उपयोग होता है। आप आसानी से, पहले क्या होता था कि आपको उसको खोजने के लिए जमीन के अंतर्गत कहां पर पेट्रोल है, कहां पर खनिज है, कहां पर ईंधन है, इस चीजों को खोजने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। लेकिन आज के समय में एआई का उपयोग करके आप आसानी से मशीनों के माध्यम से इन चीजों को खोज सकते हैं। खेलों से रिलेटेड आपको रणनीति बनानी है या आपको कोई चीज प्लान करना है तो आप एआई का इस्तेमाल करके इस चीज को प्लान कर सकते हैं। बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे नुकसान भी। नुकसान सबसे पहला तो बेरोजगारी का कारण है। आज के समय में जितनी तेजी से एआई या मशीनें बढ़ रही हैं उतनी तेजी से बेरोजगारी भी बढ़ रही है, क्योंकि जहां पर 10 व्यक्ति काम करते थे वहां पर 10 व्यक्ति का काम अगर एक मशीन कर लेती है तो वो 10 व्यक्ति बेरोजगार हो जाते हैं। तो एआई या मशीनरी या इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बढ़ने से स्पीड तो आई है काम में, लेकिन जो यहां पर बेरोजगारी का स्तर है वो भी बढ़ गया है। इसके अलावा उच्च कीमत और लागत ज्यादा लगती है चीजों में, हाई इसकी जो खर्च होता है वो भी बहुत ऊंचा होता है। रचनात्मक शक्ति खत्म कर रही है, ये लोगों की सोचने की क्षमता कम कर रही है, क्योंकि लोगों को इतना ईज they दिया गया है, लोगों को इतना आसानी से सारी चीजें प्रोवाइड कर दी जाती हैं कि वो अपनी रचनात्मकता खो देते हैं, वो सोच नहीं पाते कि किस चीज को कैसे बेहतर किया जा सके। इसके अलावा इनके कारण जो खतरनाक हथियार है उनका भी निर्माण हो रहा है। आप आने वाले समय में अगर वॉर की बात करेंगे तो जो लड़ाइयां होंगी वो हाथों से नहीं बल्कि इंटरनेट के माध्यम से लड़ी जाएगी। साइबर जो फाइट होगी, जो साइबर वॉर होगा, वो साइबर वॉर जिसके माध्यम से आप घर बैठे इंटरनेट के माध्यम से लोगों से लड़ाई करेंगे। तो ये जो आने वाले समय के जो आने वाला फ्यूचर है वो साइबर वॉर का फ्यूचर है, जिसके माध्यम से आप इंटरनेट के माध्यम से ही सारी चीजें कर सकते हैं। और ये फायदेमंद भी है क्योंकि ये लोगों को आसान या टेक्नोलॉजी से जोड़ रहा है, लेकिन ये नुकसानदायक भी है क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं जो यहाँ पर खत्म हो रही हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। आज की क्लास में समझते हैं एक्सपर्ट सिस्टम क्या होता है, इसके लाभ और हानि क्या क्या होती है। एक्सपर्ट सिस्टम देखिए, पहले इसको आसान भाषा में मैं आपको समझा देता हूं एक्सपर्ट सिस्टम दो लाइन में, ताकि आपको जब आगे अपन पढ़े तो उस चीज से आप कनेक्ट हो सको, आपको समझ में आए कि है क्या बात, किस चीज की चल रही है। ठीक है, एक्सपर्ट सिस्टम का मतलब क्या हुआ, आपको किसी एक विषय के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज है। आप इस बात को इस प्रकार से समझिएगा कि आपको किसी एक टॉपिक पे बहुत अच्छे से, आपको फ्री फायर गेम जो है बहुत अच्छे से आता है, आपको एक एक चीज पता है कि फ्री फायर में कैसे गेम खेला जाता है, कैसे गन ली जाती है, क्या होता है, कैसे खेलना होता है, अगली स्टेज कैसे क्रॉस करनी होती है, आपको उसके बारे में कंप्लीट पूरा नॉलेज है, एक एक चीज आपको उसके बारे में पता है। आप क्या करोगे, आप उस पूरी जानकारी को किसी एक सॉफ्टवेयर, किसी वीडियोस के माध्यम से, किसी एक तकनीक के माध्यम से उसको किसी मेमोरी में स्टोर कर दोगे। किसी मेमोरी में स्टोर करने का मतलब कहीं पर ऐसी जगह पर सेव कर दोगे जहां से कोई दूसरा व्यक्ति उसको एक्सेस करके जानकारी प्राप्त कर सके। ठीक है, तो आपने ऐसी जगह पर, किसी जगह पर आपने उसको किसी मेमोरी में स्टोर कर दिया। अब क्या होगा, कोई ऐसा अननोन व्यक्ति जिसको नहीं है किसी चीज के बारे में, उस टॉपिक के बारे में नहीं पता है, फ्री फायर के बारे में नहीं पता है, अगर वो उस चीज को देखेगा, उस चीज को जहां पर आपने स्टोर किया वहां से उस जानकारी को वो प्राप्त कर सकता है। तो वो मेमोरी, वो भाग, वो कंप्यूटर जहां पर आपने अपनी पूरी एक्सपर्टीज, अपनी पूरी जानकारी को स्टोर करके रखा है, वो सिस्टम कहलाएगा एक्सपर्ट सिस्टम। बात समझ में आई? एक्सपर्ट सिस्टम का मतलब क्या हुआ कि आपने अपनी पूरी जानकारी एक मशीन में सेव कर दी, तो वो मशीन को आपने क्या बनाया, आपने उस मशीन को एक्सपर्ट सिस्टम बना दिया। ठीक, अब थोड़ा सा यहां पर परिभाषिक शाब्दिक शब्दों में समझ लेते क्या है भाई साहब। एक्सपर्ट सिस्टम मूल रूप से कंप्यूटर अनुप्रयोग है जो एक विशेष डोमेन के आधार पर समस्याओं को हल करने के लिए डिजाइन किया गया है। मानव विशेषज्ञों से प्रासंगिक और सटीक ज्ञान को कंप्यूटर मेमोरी में संग्रहित किया जाता है और यह जानकारी जरूरत पड़ने पर सिस्टम द्वारा एक्सेस की जाती है। इसको बोलते हैं एक्सपर्ट सिस्टम। ठीक है, अब एक्सपर्ट सिस्टम चार मुख्य घटकों पर आधारित होता है। कौन कौन से इसके एलिमेंट होते हैं? यूजर इंटरफेस, पहले तो इंटरफेस चाहिए जहां से आप जानकारी एक्सेस कर सको। इंटरफेस इंजन, आविष्कार इंजन चाहिए, विकास इंजन चाहिए, डेवलपमेंट इंजन चाहिए, नॉलेज बेस चाहिए। ठीक है, नॉलेज बेस चाहिए। अब नॉलेज बेस मतलब जहां पर सारी जानकारी, जैसे यहां पर देखो एक सिंपल सा एक ये इमेज के माध्यम से पूरी जानकारी समझ में आई कि भैया ये एक वैज्ञानिक है, इन्होंने बहुत पढ़ाई की, रिसर्च की, सब कुछ किया और इन्होंने अपनी रिसर्च डाल दी नॉलेज बेस पे। फिर एक इंटरफेस इंजन के माध्यम से यूजर इंटरफेस के अंतर्गत ये सारी जानकारी स्टोर की गई। अब एक डॉक्टर है जिनको सिम्टम्स ने, एक मरीज आए, मरीज ने सिम्टम्स बताया, इन्होंने यहां से क्वेरी की यूजर इंटरफेस से, वहां से उनको एडवाइस मिल गई कि भैया ऐसे ऐसे सिम्टम्स है, मतलब ये ये बीमारी हो सकती है और इसका इलाज ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। तो ये इस व्यक्ति ने एक्सपर्ट सिस्टम का क्या किया, उपयोग किया जानकारी को प्राप्त करने के लिए। और एक्सपर्ट कौन था? ये व्यक्ति थे जिन्होंने जानकारी यहां पर स्टोर की थी रिसर्च और पढ़ाई के माध्यम से। तो इस प्रकार से ये जो सिस्टम बना है जहां पर एक व्यक्ति जानकारी डाल रहा है, दूसरा व्यक्ति वहां से जानकारी प्राप्त कर रहा है, इस सिस्टम को बोलते हैं एक्सपर्ट सिस्टम, ठीक है। अब इसका उपयोग बहुत जगह होता है, चिकित्सा में होता है, इंजीनियरिंग में होता है, शिक्षा में होता है, कई जगह पर इसका इस्तेमाल होता है। बेनिफिट्स और इसके लाभ हानि की बात करते हैं। सबसे पहले एडवांटेज देख लेते हैं। कंसिस्टेंसी रहती है भाई साहब, आपने कोई जानकारी एक बार स्टोर कर दी तो वो जानकारी मिटेगी नहीं, ठीक है, वो जानकारी आप कभी भी प्राप्त कर सकते हैं। मेमोरी, एक्सपर्ट सिस्टम सबसे महत्वपूर्ण लाभों में से क्या होता है, व्यक्ति को चीजें याद करनी पड़ती है। मान लो आपने आज कोई जानकारी दी है, अब वो जानकारी आप भूल गए या आपके दिमाग से उस समय के लिए निकल गई, लेकिन कंप्यूटर में ऐसा नहीं होता, आपने जो स्टोर कर दिया है वो हमेशा रहेगा। लॉजिक, एक्सपर्ट सिस्टम में तर्क बहुत स्पष्ट है। एक एक्सपर्ट सिस्टम में निर्णय लेने या चुनने के तरीके पे सभी नियम, शर्तें, उनकी समझ हमेशा स्पष्ट होती है कि भाई क्या रिजल्ट, क्या आप जो उसको क्वेरी देंगे उसके हिसाब से वो आपको लॉजिकली तुरंत रिप्लाई दे देगा जो उसके में पहले से स्टोर है, ठीक है। इसके अलावा एक्सेसिबिलिटी होती है, आसानी से आप उसको 24 घंटे कभी भी इंटरनेट इस्तेमाल करो, मोबाइल इस्तेमाल करो, एक्सपर्ट सिस्टम के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हो। अवेलेबिलिटी होती है, कहीं पर भी आप उसको उपलब्ध हो सकते हो। भाई जो वैज्ञानिक जिसने व्यक्ति ने जानकारी डाली वो व्यक्ति हर जगह उपस्थित नहीं हो सकता, लेकिन उसके द्वारा बनाया गया, उसकी जानकारी के द्वारा बनाया गया एक्सपर्ट सिस्टम हर जगह उपलब्ध हो सकता है। तो ये तो होगा इसके फायदे, इससे बहुत लोग लाभ उठा सकते हैं। अब नुकसान देख लो, दीर्घायु भी होता है, लंबे समय तक चलता है। नुकसान क्या है? नुकसान है पहला तो टाइम लगता है, कॉस्ट ज्यादा लगती है, पहली चीज टाइम और कॉस्ट है, ठीक है। डेटा अखंडता, एक्सपर्ट सिस्टम को मैनुअल रूप से अपडेट करने की आवश्यकता पड़ती है। भाई नई जानकारी आ रही है तो उसमें फिर से आपको अपडेट करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक अपडेट तो होगी नहीं, तो जानकारी लगातार उसमें नई नई जानकारी अपडेट करना पड़ेगा, पहला। दूसरा, टाइम ज्यादा लगता है, कॉस्ट लगता है। स्पेसिफिक फील्ड पर आप जानकारी बना सकते हो, कोई एक डोमेन है, कोई एक जगह है जहां पर आप कोई एक स्पेसिफिक फील्ड पर ही जानकारी बना सकते हो। इमोशनलेस होता है, मशीन है इमोशनलेस होती है, कॉमन सेंस नहीं होता मशीन में। जो व्यक्ति उसको निर्देश देता है, जो प्रोग्राम दिया जाता है वो उसका ही पालन करता है, उसके अलावा वो खुद का दिमाग नहीं लगा सकता क्योंकि उसके पास दिमाग होता नहीं है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता होती है जो मानव के द्वारा निर्मित की जाती है। तो एक्सपर्ट सिस्टम को एक्सपर्ट बनाता एक एक्सपर्ट व्यक्ति है, मानव है, जो अपनी पूरी समझ, पूरी जानकारी उस मशीन में डालता है और मशीन में डालने के बाद वो मशीन एक्सपर्ट सिस्टम कहलाती है जो लोगों तक जानकारी को पहुंचाती है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा?
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।